Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर कंप्लीट न्यूज़पेपर को कवर करते हैं। हर एक न्यूज़ को कैसे UPSC प्रीलिम्स में पूछी जाएगी, कैसे मेंस में पूछी जाएगी, ये बताते हैं। और पर्टिकुलर जितना भी डेली के बेसिस पर एडिटोरियल्स होते हैं और न्यूज़ होती है उसके बेसिस पर आपको आंसर राइटिंग भी करवाई जाती है। ओवरऑल सेक्शन देख लेते हैं सभी न्यूज़ को, हेडलाइंस। देखिए, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने जब पीएम मोदी की स्पीच हुई तो कौन-कौन से टर्म्स पे उन्होंने बात की, कौन-कौन से मुद्दों पे बात की, ताकि वो मुद्दे मेंस में आए और डायरेक्टली उसको हम इनपुट दें। साइक्लोन गुलाब ये किस कंट्री ने नेम दिया था, कमेंट बॉक्स में बताना, डिटेल में अभी हम पढ़ेंगे, राइट। और कैसे जो साइक्लोन के नाम दिए जाते हैं वो भी डिस्कस करेंगे। कोऑपरेटिव सोसाइटी में चेंज आ सकता है, कास्ट सेंसस पर फिर भी बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज बात कर रही हैं। National mission on cultural mapping ये क्या होता है। पेरियार रिवर में कायाकिंग स्टार्ट किया गया, ये किस तरह से हम इसे एग्जाम्पल की तरह यूज़ कर सकते हैं, UPSC में इसको डिस्कस करेंगे, राइट। नाउ देखिए, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि सोशल जो इशू पे जो अभी के हमारे current chief justice of India हैं वो बहुत ज़्यादा कंसर्न है और बहुत सारे स्टेटमेंट देते रहते हैं, तो इनका फास्टर सिस्टम हम डिस्कस करेंगे। ये क्या है, हालांकि इसमें मेंशन नहीं है फिर भी हम उसको डिस्कस करेंगे। क्वाड के बारे में जानेंगे, क्वाड कैसे हेल्प कर सकता है भारत की। और चाइना में देखिए, चाइना बहुत ज़्यादा वो दिखाता है नखरे, एक तरह से कह सकते हैं कि इंडिया की टेलीकम्युनिकेशन से हम डील नहीं कर, और इंडिया को डिपेंड होना पड़ता है दूसरी कंट्रीज़ पे, ठीक है। तो अभी क्वाड ग्रुप कैसे हेल्प करेगा इंडिया की, उसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद वर्ल्ड लेवल की न्यूज़ है, साइंस एंड टेक के आर्टिकल है, हमारी वैक्सीन रेनी सितंबर क्यों होता है, इसमें ज्योग्राफी का एक कॉन्सेप्ट जानेंगे। और सबसे बड़ा बात कि अभी इंडिया ने रिज्यूम करी है अपनी वैक्सीन एक्सपोर्ट को, मतलब पहले क्यों डिसकंटिन्यू कर दी थी, अब क्यों रिज्यूम कर दिए, इसके बारे में भी जानेंगे। नाउ सबसे पहले विदाउट मूविंग फर्दर आपको at the rate P R publication search करना है, तो आप इस फ्री ग्रुप को ऐड हो जाएंगे। यहाँ पर फ्री में आपको UPSC की डेली की जो आंसर राइटिंग हमारे पेड यूज़र करते हैं वो आपको मिल जाती हैं। हैंड रिटन फॉर्म में कैसे लिखना है, कैसे मैप बनाना है, सब यहाँ पर मिलता है आपको। अगर आप भी चाहते हैं pr publication के साथ अपनी UPSC की प्रिपरेशन करें तो आप हमारे yearly plan ले सकते हैं फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। Date wise current notes, daily answer writing, six to twelfth notes आपको मिलेंगे सिर्फ फोर नाइन नाइन रुपीज़ में। और उसके साथ साथ अगर आपको तीनों प्लान लेना है जिसमें एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज भी है, UPSC CSAT का वीडियो कोर्स है मेरे द्वारा बनाया गया, तो ट्रिपल नाइन में, नाइन नाइन्टी नाइन में लाइफ टाइम आप इसको ले सकते हैं। एक बार पेमेंट करने के बाद मटेरियल आपको एक्सेस मिल जाएगी। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। नाउ सबसे पहले न्यूज़ है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की। India is the mother of all democracies ऐसा बोला है। और अपने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की स्पीच में मिस्टर मोदी ने टारगेट किया पाकिस्तान को, चाइना को कि वो टेररिज्म फैलाते हैं और जो ग्लोबल ऑर्डर होता है, इंटरनेशनल बेस्ड लॉ होते हैं, उनको ब्रेक करते हैं। और इसके साथ साथ इंडिया को उन्होंने मदर ऑफ ऑल डेमोक्रेसीज भी बताया। ठीक है, कभी-कभी आप आंसर लिख सकते हैं, इस तरह से अपना कंक्लूजन फिनिश भी कर सकते हैं, right. He also took aim at Pakistan and China respectively with reference to support terror groups and violating the international rule based border. उसके साथ साथ क्वाड में क्या हुआ, क्वाड लीडर्स ने कहा कि हम डिप्लोमेटिक, इकोनॉमिक और ह्यूमन राइट जो पॉलिसीज चल रही हैं अफगानिस्तान में उनको इंश्योर करेंगे। तो इस न्यूज़ से हम सिर्फ अपने आंसर के लिए mother of all democracies use कर सकते हैं अपने आंसर में। Now second news, alert sounded in Odisha over cyclone Gulab. Question ये आता है कि साइक्लोन गुलाब किस कंट्री ने नेम दिया होगा। वीडियो पॉज करनी है। इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश या म्यांमार, चार ऑप्शन है। होप आई आप लोगों ने आंसर दे दिया होगा। देखिए इसका आंसर है साइक्लोन जो गुलाब नाम दिया है वो है पाकिस्तान ने। अभी उड़ीसा की सरकार ने ये बोला है कि गुलाब जो साइक्लोन है वो आ सकता है between its southern district and north Andhra Pradesh with wind speed 75 to 85 kilometre per hour की इस स्पीड से आ रहा है, राइट। गंजम गजपति डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में और आंध्र प्रदेश के जो नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट है उन पर इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो अब हम डिस्कस करते हैं साइक्लोन गुलाब को। नाउ आईएमडी के बेसिस पे एक और चीज़ प्रीलिम्स फैक्ट आपको बता देता हूँ। आईएमडी के बेसिस पर साइक्लोन को कैटेगराइज किया गया है, जैसे सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म कब कहेंगे, जब 120 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा देखने को मिले। वेरी सी सीवियर में, सुपर साइक्लोनिक में 222 kilometre per hour, very severe में 221 से कम 118 तक, इसमें ज़्यादा होगी। और जनरली हमारी साइक्लोनिक स्टॉर्म जब बोली जाती है, ठीक है, तो उसकी स्पीड होती है सिर्फ 60 से 80 किलोमीटर पर आवर। तो जब भी बात की जाएगी, देखिए Andhra Pradesh with wind speed, wind speed कितनी दी है देखो 75 से 85 किलोमीटर पर आवर। अब क्वेश्चन ये आता है, UPSC ये पूछती है कि ठीक है साइक्लोन गुलाब तो आया, पर उसकी विंड स्पीड के बेसिस पर आईएमडी ने उसको किस कैटेगरी में रखा है, ठीक है, ये पूछा जाएगा। तो अभी मैंने बताया ये कौन सी साइक्लोनिक स्टॉर्म, क्योंकि स्पीड, इसकी स्पीड देखो साइक्लोनिक स्टॉर्म की 60 से 80, फिर ये नीचे स्पीड आपको देखनी है, ठीक है। तो साइक्लोन गुलाब को डिस्कस करते हैं। Cyclone Gulab is likely to intensify into cyclonic storm, यानी कि जब भी ये साइक्लोनिक स्टॉर्म की बात करते हैं विंड स्पीड कितनी होगी, 60 से 85 तक या 87 तक, ठीक है। और ये जो नाम दिया है वो पाकिस्तान ने दिया है। The word Gulab means rose, a perennial flowering plant, मतलब बारह मास आपको देखने को मिलेगा। According to an official release by IMD, the pronunciation of name of the tropical cyclone Gulab is Gul Ab, ठीक है, क्या होगा, गुल आब इसको बोलेंगे।
Cyclone Gulab, Shaheen and more ये आपको देखने को मिलेगा नॉर्थ इंडियन ओशियन में, including the Bengal and Arabian Sea. अब बात ये आती है कि आईएमडी को नाम देना कब से शुरू किया गया, कि यार कौन देगी ये नाम और कैसे दिया जाता है और क्यों दिया जाता है। देखिए सबसे पहले एक अवेयरनेस का होता है कि जल्दी से एक नाम ऐसा हो, बहुत छोटा नाम हो और जल्दी से लोगों के माइंड में वो बैठ जाए, ताकि लोगों को, और ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि नेगेटिव वाइब नहीं आनी चाहिए उस नाम से, ठीक है, साइंटिफिक होना चाहिए। आप देखिए कैसे, इसके पीछे का सबसे पहले हिस्ट्री बताता हूँ, ठीक है। देखिए क्या है, डब्ल्यू एम ओ और एस्केप होता है मस्कट ओमान में, कब? 2000 में। अब ये क्या है? ये है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। देखिए वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और जो एस्केप है वो उन्नीस सौ बहत्तर में बनी थी, ठीक है। जहाँ से मैं इस नो, इन नोट्स की शुरुआत कर रहा हूँ यहाँ से है, इंट्रोडक्शन से। डब्ल्यू एम ओ और एस्केप बनी थी। एस्केप भी यही करती है, इकोनॉमिक और social commission for Asian Pacific, establish the panel on tropical cyclone, ठीक है। इन्होंने एक इस्टेब्लिश कर दिया पैनल 1972 में। धीरे धीरे इन्होंने बात की कि यार कैसे अलग अलग जगह पर अगर साइक्लोन आएगा तो उनको अलग अलग नाम कैसे हम दे सकते हैं। तो बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी के बारे में भी लोग सोचने लगे कि कैसे नाम देंगे। तो बात ये तब आई जब 2004 में सुनामी आई, वर्स्ट सुनामी जिसे बोला गया, और बहुत सारे लाखों लोगों की जान चली गई। अब क्या हुआ, तब इन लोगों ने डिसाइड किया कि वर्ल्ड के सभी हिस्सों में जहाँ पर साइक्लोन आते हैं उनको अलग-अलग डिपार्टमेंट देखेगा। तो अब बात की जब 2004 में जब सुनामी आ गई थी इंडियन ओशियन में, तो अब बात आई कि बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी और अरेबियन सी को कैसे प्रोटेक्ट किया जा सकता है। तो उन्होंने कहा कि इसके चारों ओर की जो कंट्रीज़ हैं उनका एक समूह बना लेना चाहिए, जो एडजेसेंट कंट्रीज़ हैं, जैसे Bangladesh, India, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Sri Lanka और थाईलैंड, ठीक है। साउथ एशिया की कंट्रीज़ का जो इंडियन ओशन से रिलेटेड है, इंडियन ओशन से जुड़ी हुई हैं। अब क्या हुआ, इस सेशन से यहाँ पर से नाम देना शुरू हो गया जब सुनामी आ गई। जब एक वर्स्ट हिस्ट्री में भी तो ऐसा ही होता है या पॉलिटी में ऐसा ही होता है, जब कोई, जैसे मैं कहूँगा 1909 का मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म क्यों आया 1909, उस एक्ट के आने के पीछे एक बहुत बड़ा कारण छुपा है, बंगाल का विभाजन यानी कि पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905 में, राइट। तो वैसे यहाँ पर ये होता है अभी के बेसिस पे जो हमारा डब्ल्यू एम ओ है, तो इंडियन ओशियन में मीन्स अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में जितना भी साइक्लोन आएगा उसके बेसिस पे तेरह कंट्री जोड़ी हैं। कौन है तेरह कंट्री के panel? Bangladesh, India, Iran, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arabia, Sri Lanka, Thailand, UAE, Yemen, ठीक है। अब ये जो तेरह कंट्रीज होंगी हर एक कंट्री तेरह तेरह नाम देती हैं, ठीक है।
नाउ तो इसके बेसिस पर तेरह कंट्रीज थी तो तेरह कंट्रीज ने तेरह नाम दिए, तो टोटल नाम एक सौ उनहत्तरवा। तो अभी का जो नाम दिया है वो किसने दिया है? पाकिस्तान ने, ठीक है। तो अम्फान किसने दिया था ये कमेंट बॉक्स में बताइए। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है, cooperative society act will be amended soon says Amit Shah. Union home minister, cooperative minister हैं अमित शाह जी। उन्होंने सैटरडे को बोला कि सेंटर जो करने वाला है एक नया सुधार करेगा multi state cooperative society act में। उन्होंने अभी तक ये कहा कि he added that the question that cooperative are a state subject could be responded to a legal terms, but the newly created ministry will work in tandem with state. मतलब उसके साथ, राज्यों के साथ मिलके काम करेगी। मतलब मिलके काम करना तो वही हो गया कि एक तरह से सेंटर का भी इंटरवेंशन इसमें होगा, यानी कि कॉन्करेंट लिस्ट वाले जो या जितने भी कानून होते हैं उस पर दोनों ही कानून बना सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अभी जो स्टेट सब्जेक्ट है सेंटर उसको अपना इंटरवीन करके दोनों ही ये बोल रहा है it work in tandem with the states, there will be no friction. तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन के अभी जो मिनिस्टर होने वाले हैं वो होने वाले हैं अमित शाह जी। और मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन की बात करूं तो इसमें अभी मेजर सुधार यही है कि स्टेट जो सब्जेक्ट को अब कॉन्करेंट बनाने की बात की जा रही है, ठीक है। जब ये लागू हुआ तब देखेंगे, बट मेजर मुद्दा क्या आपको ये पता है कि कोऑपरेटिव सोसाइटी होती क्या है। वर्ष 2011 और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, संविधान में एक चेंज किया गया जिसे नाइन्टी सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट बोला गया। इसने एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया और बोला कि कोऑपरेटिव सोसाइटी को हम प्रोटेक्ट करेंगे। तो संविधान में तीन चेंजेस किए। सबसे पहला आर्टिकल 19 को, यानी कि आर्टिकल 19 में डाल दिया गया फंडामेंटल राइट कि आप कोऑपरेटिव सोसाइटी बना सकते हैं, आपका मौलिक अधिकार है। सोचो, संविधान के आर्टिकल 19 में ही चेंज किया, डीपीएसपी में चेंज किया कि कोऑपरेटिव सोसाइटी का प्रमोट करना चाहिए, और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ पार्ट 11 बी में भी इसको ऐड कर दिया गया। मतलब लोकल लेवल की जो गवर्नमेंट है उसमें भी कोऑपरेटिव सोसाइटी को प्रमोट करेंगे, ठीक है। और अभी तक जो न्यू पार्ट है nine B contains various provision to ensure the cooperative society function, कैसे काम करना है, प्रोफेशनलिज्म कैसे आएगा, ऑटोनोमस है, economically sound manner, it empower the parliament in respect of multi state cooperative society and state legislature in respect of cooperative to make the appropriate law. तो अगर मैं बात करूं मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए कानून कौन बनाएगा, पार्लियामेंट बनाएगी। ये जो छोटी छोटी बारीक सी चीज़ें होती हैं UPSC प्रीलिम्स में पूछी जाती है। अब स्टेट सब्जेक्ट सिर्फ कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो ये सिर्फ स्टेट लेजिस्लेचर देखेगी। मतलब ऐसी कोऑपरेटिव सोसाइटी सपोज गुजरात के अंदर है जैसे बहुत सारी ऐसी हैं, जैसे अमूल होगी एक कोऑपरेटिव सोसाइटी, अभी सभी के नाम बताऊंगा, बट कुछ कोऑपरेटिव सोसाइटी ऐसी हैं जिनकी ब्रांच अलग अलग जगह होती हैं और मल्टी स्टेट वो काम करती हैं, तो उनके लिए कानून कौन बनाएगा? पार्लियामेंट, ठीक है। जैसे example national cooperative land development, state cooperative, ठीक है, कोऑपरेटिव कंज्यूमर, ये सब नाम है। शुगर फैक्ट्री, मतलब कोई भी कोऑपरेटिव सोसाइटी ये होता है <clears throat> कि उसमें एक तो मेंबर सब हो जाते हैं। सपोज एक एरिया की सौ लोग हैं, सौ लोग क्या करते हैं, अपना अपना रुपया देते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी में। एक सेक्शन बता रहा हूँ, इसके बहुत सारे सेक्शन रहते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी का काम करना। ये एक मेथड है। सौ बंदे हैं, सौ सौ रुपये दे रहे हैं और हमारे पास हो जा रहे हैं दस हज़ार। अब दस हज़ार रुपये हो गए तो क्या होगा, बहुत सिंपल सी बात है, ये लोग एक फैक्ट्री सेटअप कर देंगे। अब उसका हर महीने का जब फैक्ट्री सेटअप हो गई तो मतलब एक फैक्ट्री भी खुल गई, तो इस तरह से लोग जुड़ने लग जाते हैं और, और लोग पैसा देंगे, तो कोई भी इसमें मेंबर होगा, बट चुने कैसे जाएंगे, उन मेंबर्स में कुछ लोग फिर इलेक्शन लड़ेंगे, वो लोग कोऑपरेटिव सोसाइटी के ही चुने हुए लोग होंगे। तो किसी एक फैक्ट्री को किसी अच्छे तरीके से कैसे बनाया जा सकता है, ये है। ये एक सेक्शन बता रहा हूँ, बहुत बड़ा सेक्शन है कोऑपरेटिव सोसाइटी का। स्पिनिंग मिल्स, मतलब हर काम, जैसे जूते से लेके बाटा तक, जैसे बोलते ना टाटा, जूते से लेके टाटा तक, मतलब जूते से लेके मतलब आ, आपको टाटा स्टील इंडस्ट्रीज आप सबको पता है, लोहा स्टील ये सब यही बनाता है, तो हर चीज़ बनाता है cooperative societies, right. Now next news करते हैं, Tejashwi writes to parties for caste census. वही है यार, बिहार असेंबली में तेजस्वी यादव बार बार कह रहे हैं अलग अलग सीनियर लीडर्स को कि यार कास्ट सेंसस आना चाहिए। कास्ट सेंसस क्या है, इसको हम आज रिवीजन करवा देते हैं, वैसे एक महीने से लगातार इसको करवा रहे हैं। कास्ट सेंसस उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर दो हज़ार ग्यारह तक अभी सेंसस हो चुके हैं, जिसमें सिर्फ मेजोरिटी बात की है शेड्यूल कास्ट की, शेड्यूल ट्राइब की, अदर बैकवर्ड क्लासेस की, और उसमें भी देखिए एससी में भी तो बहुत सारी कास्ट होती है ना, सब कास्ट होती हैं, एससी में भी बहुत सारी सब कास्ट होती हैं, वैसे ही ओबीसी में भी बहुत सारी सब कास्ट होती हैं। तो बट जब आरक्षण लेने की बात आती है तब उन एससी कास्ट को ही दिया जाता है आरक्षण। जो बहुत सारी मार्जिनलाइज्ड कास्ट हैं, सब कास्ट हैं, उनको अभी आरक्षण नहीं दिया जा रहा है। तो इस पर बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज अभी इस मुद्दे को भी अपनी वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए भी यूज़ कर रहे हैं। क्या पहली बार हुआ ऐसा? नहीं। उन्नीस सौ इकतीस में कास्ट सेंसस रिलीज किया गया था, उन्नीस सौ इकचालीस में बनाया गया था, उसको पब्लिश नहीं किया गया, और उसके बाद तो फिर कभी नहीं हुआ इंडिपेंडेंट एक कास्ट सेंसस। तो आप कहोगे अभी क्या चल रहा है, फिर मैं कहूँगा अभी चल रहा है socio economic caste census, S E C C. आपने हमेशा सुना होगा एस ई सी सी क्या होता है, यानी कि कोई अगर एक आदमी समाज से पिछड़ा वर्ग का है, इकोनॉमिक बहुत ज़्यादा पीछे है, तो उसको आरक्षण दिया जाएगा। तो इसी को कहते हैं socio economic caste census. Particular हम कास्ट के बेसिस पर सेंसस नहीं कर रहे हैं, बट सामाजिक तौर पर और वित्तीय तौर पर जो पीछे है, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस है, सोशल बैकवर्डनेस है, शिक्षा का स्तर कम है, लिटरेसी रेट बहुत कम है, तो वहाँ पर एस ई सी सी के बेसिस पर डेटा बनाया जाता है और उसी के बेसिस पर उनके लिए पॉलिसी बनाई जाएंगी। कास्ट सेंसस क्यों होना चाहिए? बहुत सारे लोग फेवर भी करते हैं, बोलते हैं कि जितनी भी सब कास्ट है उनको भी फ़ायदा मिलेगा, पॉलिसी मेकिंग में मदद मिलेगी, जुडिशियल बैकिंग, इवन रिजर्वेशन या हर कास्ट को बहुत तेज़ी से न्याय मिलेगा, क्योंकि पर्टिकुलर कास्ट को जैसे नेशनल कमीशन है शेड्यूल कास्ट का, नेशनल कमीशन है शेड्यूल ट्राइब का, वो हेल्प करता है, राइट। पर कुछ लोग अगेंस्ट भी हैं, जैसे पचास परसेंट जो आरक्षण इससे ब्रीच हो सकता है, असर्टिवनेस बढ़ सकती है क्योंकि हर एक राज्य में अलग अलग कास्ट होती हैं, कैओस बढ़ सकता है, सोशल फ्रिक्शन बढ़ जाएगा। जब भी कास्ट ऐसे बढ़ जाती हैं तो सोशल फ्रिक्शन भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, दंगे हो सकते हैं, इवन वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। नाउ नेक्स्ट है, इसके बेसिस पे क्वेश्चन भी किया था, do we need a caste census for India, comment करना था, इस पर हमारी आंसर राइटिंग भी की गई है, ये आपको फ्री ग्रुप में भी मिल जाएगा। नाउ बात करते हैं cultural mapping of 75 villages soon है क्या, national mission on cultural mapping. तो 2017 में लॉन्च किया था, इंडिया के आर्ट और आर्किटेक्चर को फिर से पीक पर ले जाना है। इस पर हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया काम करती रहती है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से लेके जितने भी ministry of art and culture है उसके बेसिस पे भी ये हमारा जो मैपिंग स्टार्ट होती है। एक्चुअल में मैपिंग है क्या, पिछहत्तर विलेजेस में जितना भी आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड होगा, जहाँ पर कोई एक टेम्पल हो सकता है, एंशिएंट टेम्पल जिसको बहुत ज़्यादा माना जाता है, working on the cultural mapping mission to build a comprehensive database बनाएंगे आर्टिस्ट का, आर्ट फॉर्म्स का और दूसरे रिसोर्सेज का। समझ में आ रहा है? बहुत सारे देखिए 1857 का अगर मैं मॉडर्न हिस्ट्री की बात करूं, इतिहास की बात करूं, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसमें पीजेंट्स और आर्टिसंस ने भी किया था। पीजेंट्स तो करेंगे, आर्टिसंस ने भी कर दिया था, क्योंकि उनको पूरा जो रुपए देते थे, उनकी चीज़ें खरीदते थे, वो थे पुराने रूलर्स, उनको तो हरा दिया था सभी ईस्ट इंडिया कंपनी ने। और पुराने जमींदार्स, क्योंकि अब नए जमींदार्स आने लगे थे, तो पुराने जमींदार्स ने उनको आर्टिसन को अब पनाह देने से मना कर दिया, क्योंकि वो ही नहीं रहे, उनके पास ही पैसा नहीं आता तो उनकी चीज़ें कौन खरीदेगा। तो अभी डेटाबेस बनाएंगे एक आर्टिस्ट का, आर्ट फॉर्म्स का, जिसको भारत सरकार एक्सपोर्ट करने में भी मदद करेगी। तो ये सबसे एक अच्छा यहाँ पर डिसीजन है, एक वेलकम स्टेप है भारत सरकार की ओर से। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ डिस्कस करते हैं, kayaking, stand up paddling, river rafting आप कह सकते हैं, ये पेरियार रिवर में हो रही है। बट मेजर मुद्दा ये नहीं है कि यार कायाकिंग हो रही है, रिवर राफ्टिंग हो रही है। मेजर मुद्दा ये है कि अगर ऐसे स्पोर्ट इवेंट्स ऐसी नदियों में कराए जाएंगे तो क्या ये इनिशिएटिव देते हैं। अभी का पेरियार नदी में ये क्यों करवाया जा रहा है? ताकि वाटर बॉडीज़ को हमें साफ रखना है। एक्टिविटीज़ एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट तक फैली हैं। वर्ल्ड टूरिज्म डे के दौरान ये किया गया था। एम यही था कि वहाँ के पानी को शुद्ध करना है, सस्टेनेबल एडवेंचर टूरिज्म यहाँ पर प्रमोट करना है, टूरिज्म फॉर इंक्लूसिव ग्रोथ। ऐसे ही वाटर स्पोर्ट्स इवेंट जो करते हैं इको टूरिज्म को प्रमोट करते हैं। अब यहाँ से हम पढ़ेंगे Periyar river. Now Periyar river है क्या? Periyar river has turn black due to discharge of chemical waste by industries. देखिए मैं ये इंश्योर करता हूँ कि कोई अगर न्यूज़ आ रही है तो उससे पहले क्या पेरियार नदी में, देखिए अभी तो सिर्फ ये था ना इको टूरिज्म की बात की गई थी, पेरियार रिवर की बात ही नहीं की गई थी, बट एक्चुअल में यही समझना पड़ता है कि आप कोरिलेट कैसे करेंगे। पेरियार रिवर की मैं बात करूं, ये अभी हाल में केमिकल वेस्ट उससे डिस्चार्ज हुआ और ब्लैक वो देखने को मिली, तभी तो ये इनिशिएटिव चलाई जा रहे हैं। About Periyar, Periyar longest river है केरला की। अगर डायरेक्ट पूछा जाए केरला की सबसे बड़ी नदी, लंबी नदी कौन सी है? Periyar. It is also known as the lifeline of Kerala as is one of the few perennial rivers in the state. कहाँ से इमर्ज होके आती है? Sivagiri hills of Western Ghats and flows through Periyar National Park and reach the Periyar Lake. Major tributaries Muthirapuzha, Muliyar, Cheruthoni, Edamala, ठीक है, प्रेंजुकुट्टी, ये इनकी हैं। एडिशनल क्या है? इडुकी डैम और मुल्ला पेरियार डैम यहीं पर है, ठीक है। और ये पेरेनियल रिवर है, it is a channel that has continuous flow in parts of the stream bed all year round, कभी ये सूखती नहीं है, पेरिनियल रिवर है। हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं एन वी रमन्ना जी, वो हमेशा सोशल इश्यू पे जो कंसर्न है वो अपना जताते रहते हैं। Even chief justice of India laments reductive nature of justice system. उन्होंने ये बोला कि यार जो सैटरडे को ये बोला, justice delivery process was so deadening that what was basically a human problem transformed itself into yet another case by the end of the day. मतलब यार सोशल डिलीवरी सिस्टम बहुत ज़्यादा पुअर है। किसी का केस जिसको छः महीने में रिहा होना है उसको पता ही नहीं है कि छः महीने में रिहा हो सकता है, वो दस दस साल तक जेल में है। करीबन करीबन अस्सी ज़्यादा अस्सी लाख से ज़्यादा केसेस अभी हमारी पूरे कोर्ट में अभी तक मेंशन है। अब सोचो अस्सी लाख केसेस कितने ज़्यादा होते हैं। खुद 1.83 लाख केसेस उत्तर प्रदेश में है।
तो इसके लिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने अभी फास्टर सिस्टम निकाला है। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यार उनको मजिस्ट्रेट तक जो है पेश नहीं करवाया जाता है। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कहा कि लेजिस्लेचर उनको अपना लॉज को रिविजिट करना चाहिए कैसे बनाए गए हैं ताकि पीपल फ्रेंडली वो बन पाए। तो इसके लिए देखिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने फास्टर सिस्टम अडॉप्ट किया, fast and secure transmission of electronic records. मैं कहूँगा यार सबसे अच्छा फास्टर सिस्टम क्या होता है, देखो एक होता है इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, चलो मैं कहूँगा सीबीआई है या इंस्पेक्टर है, सब इंस्पेक्टर हैं, ये जो है इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी कहलाएगी। एक होगा आपका वकील, ठीक है, जो चेक करेगा, जनरली वकील प्लस इसमें प्रिजनर भी आते हैं, मतलब, अ, जेल अथॉरिटी, प्रिजन अथॉरिटी आएगी। अब डायरेक्ट अगर इनके बीच में अभी फास्टर एडॉप्शन का यही है कि सिक्योर्ड इलेक्ट्रॉनिक कनेक्शन है, अब ये जल्दी डिलीवरी सिस्टम होगा। यानी कि पहले क्या करते थे, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर पहले फाइल लेके जाएंगे प्रिजनर अथॉरिटी के पास, जेलर के पास, फिर ये बात होती रहेगी, साइन होंगे, फिर इससे डॉक्यूमेंट पास कराओ इससे, तो इससे डिले हो जाता था। और वो सोचते थे इतना झंझट कहाँ करें, डायरेक्ट जेल में ही इनको डाल देते हैं। अब जेल में डाल देंगे तो सिंपल सी बात है, उनको पता नहीं है कब रिहा होना है, राइट, उतनी अवेयरनेस है नहीं। तो अभी फास्टर सिस्टम एडॉप्शन यही काम करेगा। The system is meant to ensure the under trials are not made to wait for days on behind the bars to be released because the certified hard copies of their bail order took time to reach the prison. जैसा मैंने बोला ना, जो उनकी बेल की कॉपीज होती हैं डायरेक्ट, अब तो डायरेक्ट कॉल करके कहा जा सकता है कि अरे इनको छोड़ दो, ठीक है। बेनिफिट यही रहेगा, विद फास्टर क्रूशियल डिसीजन लिए जा सकते हैं, order on bail and stay of arrest, किसको अरेस्ट करना है किसको नहीं करना, किसको छोड़ देना है, ये सब फास्टर से हो जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट नोट्स हैं, आपको यही बनाना आना चाहिए कि न्यूज़ के साथ यार कैसे आप क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राइट। अब इसका क्वेश्चन एक और है, क्वेश्चन बहुत सिंपल था, ऐसा हम 30 अगस्त को कर चुके हैं ऑलरेडी, कि कस्टडियल वायलेंस क्या होता है, elaborate status in India, what are the challenges before in India curbing it. 30 august के आप UPSC pr publication YouTube channel में देख सकते हैं इसको। क्वाड की बात करूंगा, क्वाड अभी काउंटर करेगा अफगानिस्तान में जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन तालिबान है वो कर रही है। इंडिया और यूएस ने भी कहा इंडो पैसिफिक रीजन को हम क्लियर बनाएंगे, और उसके साथ साथ जो क्वाड ग्रुप है वो चाइना के फर्म्स से उसके अगेंस्ट भारत के फेवर में काम करेगा, तो इससे इंडिया के फर्म को ज़्यादा एक तरह से एज मिलेगी। फ्राइडे को क्वाड समिट होती है, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएस मिलते हैं और बोलते हैं कि जनरली हम टेक्नोलॉजी शेयरिंग भी आपकी मदद करेंगे। उनका मेजर प्रिंसिपल क्या है, principle on technology design development governance use document which said the four countries would ensure technology should be shaped by our shared democratic values. और इसमें ये देखेंगे टेक्नोलॉजी भी ऐसी होंगी जहाँ पर उसका मिसयूज ना करा जाए, सिर्फ, अ, जो चीज़ें हैं टेररिस्ट पर्पस के लिए, डिसेमिनेशन, डिसइंफॉर्मेशन फैलाने के लिए। तो इन सबको रोकने के लिए जो टेररिस्ट पर्पजेज होते हैं, डिसइंफॉर्मेशन जो फैलाई जाती हैं, उनको रोकने के लिए हम टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे। अभी हम फोकस कर रहे हैं, ऐसा क्वाड ग्रुप कह रहा है, टेक्निकल स्टैंडर्ड में, फाइव जी डाइवर्सिफिकेशन में, और एडवांस करेंगे अपना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, राइट। अब ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्योंकि इससे पहले देखिए चाइना ने टारगेट किया था कि चाइनीज़ टेलीकम्युनिकेशन ने बोला था कि वो परमिट नहीं देंगी कि हम इंडियन टेलीकम्युनिकेशन जो सर्विस है वो फाइव जी ट्रायल करें, ठीक है, और एक दूसरे से जो सिस्टम है वो देंगे ही नहीं वो, ठीक है, टेक्नोलॉजी। तो ये सब इशू रहा। तो अभी क्वाड ग्रुप में तो सबसे बड़ी बात आती है क्वाड का एक बेनिफिट, तो आप ये लिख सकते हैं, राइट ना। वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करते हैं। चाइना ने दो कैनेडियन को, वही है हुआई का, उनने सोचा हैकर वगैरह हैं, एस्पोनेज कर रहे हैं, तो चाइना ने अभी दो फ्री कर दिए कैनेडियन। म्यांमार में जो प्रो डेमोक्रेसी है, जो चाहते हैं कि डेमोक्रेसी, म्यांमार में भी मिलिट्री को लगाई हुआ है एक फरवरी से, ठीक है, अब तो छः सात महीने हो जाते हैं। तो मिलिट्री को यानी कि जो आर्मी है वो कंट्रोल कर लेती है। तो म्यांमार में जो मॉन्क्स हैं प्रो डेमोक्रेसी को इस्टेब्लिश किए हुए हैं, राइट, अभी वो मोर्चा निकाल रहे हैं। फिर बाकी वही है blast kill eight near Somalia presidential place, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। बट मेजर क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है कि rainy September point to monsoon. अब यहाँ पर क्या है, फ्लक्चुएशन हो रही है लो प्रेशर से, इससे चेंजिंग पैटर्न बढ़ते रह रहे हैं, ठीक है। तो कहीं पर बारिश हो रही है, कहीं पर नहीं हो रही है। तो आप सबको पता होगा बारिश होती कैसी है, बहुत सिंपल है। देखिए यहाँ पर लो प्रेशर बन जाता है। अब लो प्रेशर बनने के कारण क्या होता है, बहुत ज़्यादा धूप आ जाना, बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाना, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो लो प्रेशर बनेगा। लो प्रेशर बनेगा तो आप सबको पता है हवा जो है हल्की हो जाती है, ठीक है। तो सराउंडिंग में कौन सा प्रेशर होगा, हाई प्रेशर होगा। तो साइक्लोन ऐसा ही तो बनता है, हाई प्रेशर, हाई प्रेशर, फिर लो प्रेशर, ठीक है। हाई प्रेशर एक और चीज़, लो प्रेशर यानी कि ठंडा, ठीक है, और हाई प्रेशर यानी कि आ, मतलब लो प्रेशर यानी कि गर्मी, हाई प्रेशर यानी कि ठंडा, ठीक है। तो जहाँ पर लो प्रेशर होगा सराउंडिंग एयर से वाली एयर हल्की हो जाएगी, ठीक है। सराउंडिंग एयर ठंडी एयर है तो भारी डेंसिटी ज़्यादा होती है उसकी गर्म हवा से, तो गर्म हवा ऊपर को जाएगी। अब जैसे जैसे ऊपर को जाती है मॉइस्चर भी अपने साथ कलेक्ट करेगी और बारिश होती रहेगी। तो क्लाइमेट चेंज के वजह से जितना जो लो प्रेशर में फ्लक्चुएशन आ रही है उसी की वजह से मानसून में कभी-कभी शिफ्ट देखने को मिल रहा है। आज का लास्ट एडिटोरियल हम पढ़ लेते हैं कि वैक्सीन एक्सपोर्ट में हम क्यों राजी हुए। बहुत सिंपल भाषा में समझाता हूँ। पिचासी करोड़ डोजेस थी और धीरे धीरे बोला कि हम एक्सपोर्ट भी करेंगे और सप्लाई करेंगे एक प्रोग्राम के अंतर्गत वैक्सीन मैत्री, जिसमें फॉरेन कंट्रीज़ को देंगे और कोवैक्स को देंगे। आप कहोगे कोवैक्स क्या है? कोवैक्स एक कुछ नहीं है यार, forecast for global vaccine sharing platform है, कि मतलब एक शेयरिंग प्लेटफॉर्म है जो अपने तरीके से अलग अलग कंट्रीज़ को देता रहता है। एक तो फॉरेन कंट्रीज़ को हम देंगे, दूसरा कोवैक्स से देंगे, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो वैक्सीन खुद में डिस्ट्रीब्यूट करता है। इंडिया ने पहले भी सप्लाई किया था लोकली, ठीक है, पहले भी कोवैक्स को भी सप्लाई किया है। बट ये बात आई कि इंडिया ने स्टॉप क्यों कर दी वैक्सीन एक्सपोर्ट। इंडिया ने इसलिए वैक्सीन एक्सपोर्ट बंद कर दी क्योंकि एक बार तो इनिशियल में जो केसेस हैं बहुत ज़्यादा कम हो रहे थे, बट धीरे धीरे क्या हुआ, केसेस महाराष्ट्र यहाँ पर अचानक से बढ़े, ठीक है। इवन हमने जो फॉरेन मेड जो वैक्सीन है उसका अप्रूव भी नहीं दिया था, ठीक है, उसको अप्रूवल भी नहीं दिया था, तो इस वजह से हमने वैक्सीन जो है एक्सपोर्ट बंद कर दी, ठीक है, क्योंकि अब अपने यहाँ भी ज़रूरत थी। बट अब ऐसा क्या हुआ कि वैक्सीन का जो एक्सपोर्ट है वो खोलना पड़ा, क्योंकि अभी क्या हो रहा है, धीरे धीरे चेंज ये हो रहा है कि यार वैक्सीन बहुत जगह अभी केसेस बढ़ रहे हैं, इंडिया में भी केसेस बन रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा रीज़न है, मॉर्टेलिटी बढ़ रही है, तो इसके बेसिस पर हमने इवन डब्ल्यू एच ओ ने भी थैंक यू बोला है इंडिया को कि वैक्सीन आपने एक्सपोर्ट ऑन कर दिया है। कुछ कमेंट देख लेते हैं। सर नेशनल पार्क के बैकग्राउंड से भी कुछ आएगा क्या एग्जाम में? Yes sir, if government stop giving subsidies and give tax relief on raw material, will this able to increase FDI? Subsidies हाँ, एक ये हो सकता है कि एक तो उनका कंपटीशन में भी कम हो जाए, बट मेजर ये इनडायरेक्ट है। मेजर तो वही रहते हैं कि यार ईज ऑफ डूइंग बिजनेस आप सुधार दो, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए, डॉक्यूमेंटेशन टाइम पे हो जाना चाहिए, ये होता है मेजर एफडीआई बढ़ाने के लिए कि वो अपनी कंपनी कितनी अच्छे से सेटअप कर पाएँ भारत में। Sir how to prepare current affair the Hindu, ये इसके लिए यार एक Geet Sharma top five strategy strategy UPSC topper pr publication, ये सिर्फ टाइप करोगे आपको पूरा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। Sir please explain the fact for 2022 also. हाँ ये 2022 के लिए ही है यार जो मैं बता रहा हूँ। Every day we are sir thanks for sharing knowledge, thank you Amritpal ji, good morning globe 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 globe. देखिए आज का जो एंड रखते हैं वो रखते हैं गणपति। Thank you.